हेलो और नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल आप आईएएस में। तो आज की ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है उन लोगों के लिए जो यूपीएससी का prelims 2022 दे रहे हैं। आपके लिए मैं पीयूष जोशी लेके आया हूँ बहुत ही अमेजिंग वीडियो सीरीज जिसका नाम है आरंभ। इसमें बात करेंगे प्रीवियस 3 साल के current affairs की, और आज ENVIRONMENT की सीरीज का ये पहला लेक्चर है और आज बात करेंगे ENVIRONMENT के एक छोटे से टॉपिक स्पीसीज इन न्यूज़। होता क्या है, current affairs को हम पढ़ते हैं गधों की तरह, मगर ये गधों की तरह गधा मजदूरी हमें कई बार भारी पड़ जाती है। तो उस गधा मजदूरी को दूर करने के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के आधार पे ये सीरीज हम लोग लाए हैं AARAMBH SERIES, जिसमें current affairs का डिस्कशन होगा on the basis of previous year questions. तो जैसा कि आपको पता है बहुत सी सीरीज हम लोगों के चैनल पे आने वाली हैं, तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, समीक्षा से लेके एडिटोरियल से लेके काफ़ी चीज़ें आ रही हैं, तो please like share and subscribe. अब आते हैं आज के टॉपिक पर। देखिए, सबसे पहले जो क्वेश्चंस का ट्रेंड एनालिसिस जब हमने किया ना, तो स्पीसीज की जब भी बात हुई तो यूपीएससी ने मेजरली 6 चीज़ों पर क्वेश्चन पूछे हैं या जो स्टेटमेंट्स हैं वो बनाई है। सबसे पहला था टाइप, दूसरा था आईयूसीएन में उनका स्टेटस क्या है, तीसरा था कि उसके बारे में कंजर्वेशन एफर्ट्स क्या क्या लिए गए, चौथा था कि हैबिटेट क्या क्या, कहाँ कहाँ वो पाए जाते हैं, पांचवा कुछ स्पेसिफिक फीचर जैसे कहाँ पर वो पाए जाते हैं, वहाँ का हैबिटेशन क्या है, क्या वो इक्वेटोरियल रीजन में है, क्या वो कहाँ पर है, उनके कुछ स्पेसिफिक फीचर, और पांचवा था डिस्ट्रीब्यूशन, जैसे कि वो इंडिया में है, नेपाल में है, भूटान में है, चाइना में है, कहाँ कहाँ वो पाए जाते हैं। और लास्ट था थ्रेट्स, कि उनको थ्रेट्स किससे है, क्या उनको थ्रेट है माइनिंग से, क्या उनको थ्रेट है, अ, हंटिंग से। तो इस तरीके से इन 5 टॉपिक को आप लोगों को कॉपी में पेन डाउन कर लेना है। आज की वीडियो में आगे बात करेंगे और देखेंगे कैसे ये टॉपिक्स पे यूपीएससी क्वेश्चन लगातार पूछ रही है। तो ये कुछ टॉपिक्स हैं, ब्रॉडली हम लोगों ने इतने टॉपिक्स में आपका पूरा ENVIRONMENT कवर करेंगे, तो इन टॉपिक्स को भी आप लोग चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। अब आते हैं आज के पहले क्वेश्चन पर। देखिए, यूपीएससी ने पूछा था 2015 में एक क्वेश्चन पूछा था ड्यूगोंग पे। तो dugong a animal mammal found in India, which of the following statement is correct. तो पहला स्टेटमेंट देखिए, it is a herbivorous animal. देखिए यहाँ पे टाइप पूछ लिया कि वो किस प्रकार का एनिमल है। दूसरा पूछ लिया it is found along entire coast of India, तो यहाँ पे क्या पूछ लिया, हैबिटेट पूछ लिया। तीसरा क्वेश्चन की स्टेटमेंट है the legal protection under schedule 1 of wild life protection act. तो यहाँ पे क्या पूछ लिया कि कंजर्वेशन एफर्ट में ये किस एक्ट के अंदर जो है वो आ रहा है। तब इसका आंसर देख लेते हैं। तो उस टाइम पे इसका आंसर था सी। सी बोले तो यहाँ पर 1 एंड 3, तो ये हर्बिवोरस एनिमल था। और तीसरा था protection under schedule 1 of wild life protection act. अब देखिए दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं, ड्यूगोंग के बारे में ही था। ड्यूगोंग का वल्नरेबल टू एक्सटेंशन ये 2009 का क्वेश्चन था। ये किस टाइप का एनिमल है। अब देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में 2015 में क्या पूछा गया, यहाँ पे बताया गया कि मैमल फाउंड इन इंडिया, मगर 2009 में क्वेश्चन था कि ड्यूगोंग, अ, किस प्रकार का एनिमल है, तो यहाँ पे मैमल डी आंसर तो हमारा वैसे ही करेक्ट हो जाता है। और देखिए अगर जिसने 2009 का ये क्वेश्चन प्रिपेयर किया होगा वो अपने आप ही 2015 का ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेगा, क्योंकि 2009 में यूपीएससी ने ड्यूगोंग के बारे में पूछा था। तो इस तरीके से एक क्वेश्चन तो 2015 में आपका सीधे सीधे सही हो गया। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालाइज करने का यही फायदा है। अब तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं, with reference which one of the following is National aquatic animal of India. अब ये पूछ लिया फीचर कि ये है कौन सा, इंडिया का नेशनल एक्वेटिक एनिमल है कौन सा। तो भैया इतना तो आपको पता होना चाहिए कि ये है, ये है सी नंबर, यानी कि गैंगेटिक डॉल्फिन। अब भैया इतना तो आपको समझदारी है कि डॉल्फिन होगी ही होगी national aquatic animal of India. तो आपको ये चीज़ें जो हैं सोचते हुए चलना है एग्जाम में कि जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अब आपसे नेशनल एनिमल ऑफ इंडिया पूछ लिया, नेशनल बर्ड पूछ लिया, अगर आपको ये चीज़ें पता नहीं है तो यूपीएससी की तैयारी छोड़ दो भैया, झोला उठाओ और घर को वापस जाओ। अब आते हैं भैया दूसरे क्वेश्चन की ओर। Other than poaching, what are the possible reason of decline of population of Ganges dolphin. अब देखिए ना, यहाँ पर यूपीएससी ने क्या क्वेश्चन पूछा, यहाँ पे यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा national aquatic animal of India यानी गैंगेटिक डॉल्फिन। अब आगे क्या पूछ लिया, उसी पे जोड़ते हुए उसके थ्रेट्स पूछ लिए हैं। Construction of dams and barrages on river, increase in population of crocodile getting trapped in fishing net accidentally, use of synthetic fertilizer and agricultural chemical, crop field in the vicinity of rivers. अब देखिए इसका आंसर कितना सीधा सीधा था, C option one two three and four चारों ही थ्रेट थे। अब अगर आपने, अगर आपने 2014 का ये क्वेश्चन कर लिया होता जिसमें यूपीएससी ने पूछा था डॉल्फिन गैंगेस, गैंगेस डॉल्फिन के बारे में, पोचिंग उसके थ्रेट थे, यहाँ पे अच्छे से पढ़ा होता तो क्या 2015 का ये क्वेश्चन जिसमें पूछा गया national aquatic animal of India, ये पूरा होता नहीं होता। तो देखिए यही चीज है कि यूपीएससी कैसे क्वेश्चंस को रिपीट कर रही है। डॉल्फिन के ऊपर दो बार क्वेश्चन, डुगोंग के ऊपर दो बार क्वेश्चन आ चुका है। अब आगे बढ़ते हैं तो पूछा जाता है फौना के ऊपर, ठीक है। Consider the following fauna of India. मेरा एक क्वेश्चन है, difference between flora and fauna. Comment कीजिए, जो सबसे पहले कमेंट्स होंगे और सही कमेंट्स होंगे उनको गिव अवे में जरूर एक गिफ्ट रहेगा हमारी ओर से, तो कमेंट करके इसका आंसर जरूर बताएं। तो consider the following fauna in India, gharial, leatherback turtle, swamp deer, इनमें से कौन सा एंडेंजर्ड है। अब देखिए आईयूसीएन स्टेटस पूछ दिया है, इसीलिए पहले एक लिस्ट दी गई थी कि ये ये क्वेश्चंस पे यूपीएससी टारगेट पूछ रही है। अब ये भी हो सकता है, अब देखिए ये तीन आपसे पूछे हैं ना यूपीएससी ने ऑप्शन में, लेदरबैक टर्टल, स्वैम्प डियर और घड़ियाल, ये तीनों ऑप्शंस भी प्रिपेयर करके जाइए क्योंकि यूपीएससी इनसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकती है। तो अब आपको घड़ियाल, लेदरबैक, स्वैम्प डियर और पीछे क्या था डुगोंग और national aquatic animal of India, वो कौन सा था वो आप बताइए कमेंट सेक्शन में, उनको भी प्रिपेयर करके जाइए यूपीएससी के आने वाले एग्जाम के लिए। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा D, none of the above. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। In which of the following states is lion tail macaque found in India in its natural habitat. अब देखिए यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर लिया है, कहाँ कहाँ पाया जाता है। तो देखिए इसका आंसर हो जाता है ए, यानी कि वन टू एंड थ्री, यानी कि तमिलनाडु में पाया जाता है, केरला में पाया जाता है और कर्नाटका में पाया जाता है। तो अब लायन टेल मकाऊ के बारे में डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में तो आपको बता दिया 2013 के क्वेश्चन में, मगर जरूरी नहीं है कि आगे डिस्ट्रीब्यूशन पे पूछे, इसका आईयूसीएन स्टेटस पूछ लेगा, इसका आगे ये पूछ सकता है कि इसका हैबिटेट कहाँ कहाँ है, इसको थ्रेट्स क्या क्या है, ये ये यूपीएससी पूछ सकता है बबुआ, तो याद करके जाइएगा। तो अगला क्वेश्चन है sandy and saline area in natural habitat of India, Indian animal species. The animal has no predators in that area but existence is threatened due to destruction of its habitat. Which one of the following could be the animal. अब देखिए यहाँ पे यूपीएससी क्या कर लिया कि स्टेटमेंट्स का क्वेश्चन बना दिया है और नीचे दे दिया ऑप्शन कि भैया ये कौन है। तो ये डीप अंडरस्टैंडिंग कब आएगी, जब भी आप स्पीशीज को उन चार कैटेगरीज में पढ़े जो चार कैटेगरीज हम लोग पीछे बता चुके हैं और आगे वीडियो के एंड में फिर से बताएंगे, उनको नोट कर लीजिए। तो इसका आंसर था बी, यानी कि इंडियन वाइल्ड एस। अब वाइल्ड एस और इसके अलावा देखिए ये चार ऑप्शन और प्रिपेयर करने के लिए आगे Indian wild buffalo, Indian wild boar, Indian gazelle, इसके ऊपर भी यूपीएससी क्वेश्चन पूछा है गजेल के ऊपर, आगे देखते हैं वो क्या थे। अब देखिए एक और क्वेश्चन यूपीएससी पूछ दिया, in which of the following regions of India are you most likely to come across the great Indian hornbill, कहाँ आ सकते हैं आप। तो इसका आंसर था डी, यानी कि वेस्टर्न घाट पे। तो अब यहाँ पे पूछ क्वेश्चन किसके ऊपर पूछा, यूपीएससी पूछा हैबिटेट के ऊपर। रिपीटेडली कुछ थीम्स हैं यूपीएससी की जिन पे वो लगातार क्वेश्चन पूछ रहा है। फिर एक आईयूसीएन पे स्टेटस पे क्वेश्चन आता है 2012 में, which one of the following groups of animal belong to category of endangered species. अब बताइए फिर यूपीएससी आईयूसीएन का रट्टा लगाने लग गया। अब आप कहते हैं कि यूपीएससी जो क्वेश्चन रिपीट नहीं करता, बिल्कुल करता है साहब, आप क्वेश्चन को उठा के तो देखिए, क्वेश्चन का एनालाइज तो कीजिए, डेफिनेटली वो क्वेश्चन रिपीट होते हैं। अब अगली बार अगर कश्मीरी स्टैग या चीतल या ब्लू बुल या ग्रेट इंडियन बस्टर्ड पे क्वेश्चन आ गया तो आप कहेंगे कि भैया आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन था, ऐसा तो नहीं है ना। ये तो यूपीएससी पहले ही क्वेश्चंस में पूछा है, अब आपने क्वेश्चंस ढंग से नहीं पढ़े, उनका एनालिसिस नहीं किया, तो इसमें यूपीएससी की क्या गलती है। इसका आंसर था ए, मस्क डियर, रेड पांडा और एशियाटिक वाइल्ड एस। तो इन सबके आईयूसीएन स्टेटस और चार और चीजें जो हमने वीडियो के एंड में बताई है उनको प्रिपेयर करके जाइएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, what is unique about Kharai camel, a breed found in India. फिर फीचर पूछ लिया भैया, अगली बार आईयूसीएन स्टेटस पूछ लिया खराई कैमल का तो वो भी हो सकता है। तो it is capable of swimming up to 3 kilometres in sea water, क्या सही है? मेरे हिसाब से तो सही है। It survives by grazing on mangroves. तीसरा क्वेश्चन था it lives in the wild and can not be domesticated. तो इसका आंसर क्या था बबुआ? इसका आंसर था ए, 1 एंड 2 ओनली। तो देखिए ना, एक फीचर पूछा है यहाँ पर। अब आईयूसीएन स्टेटस, डिस्ट्रीब्यूशन, ये सब चीजें आपको प्रिपेयर करनी है खराई कैमल की भी। अब अगला देखते हैं, कंसिडर the following statement, 2012 का ये क्वेश्चन है। Black necked crane, cheetah, flying squirrel, snow leopard. अब इसमें यूपीएससी पूछ लिया है हैबिटेट के बारे में, ठीक है, हैबिटेट के बारे में पूछा है। तो ये कहाँ पाए जाते हैं नेचुरली इन इंडिया में। अब इसका आंसर देखिए, इसका आंसर है बी, यानी 1, 3 एंड 4। तो ठीक है, इस तरीके से जो है आपको क्वेश्चंस को प्रिपेयर करना है। अब मान लीजिए कि यहाँ पर जो है कोई और ऑप्शंस होता जिसमें जो इंडिया में पाए नहीं जाते, तो आपको ये सब स्पेसिफिकली ध्यान रखना है कौन सी कहाँ पाई जाती है, क्या उनकी स्पीशीज है, क्या वो है। अब वल्चर के बारे में एक क्वेश्चन यूपीएससी पूछ लिया 2012 में, vultures which used to very common in India countryside some years ago are rarely seen nowadays. अब यहाँ पे थ्रेट पूछ लिया भैया, जो वल्चर मर रहे हैं लगातार वो किसके लिए मर रहे हैं? आपको सबको पता है कि डाइक्लोफिनेक नाम की एक वो थी जिसकी वजह से जो है वो मर रहे थे। अब आगे बढ़ते हैं, what is difference between antelope, oryx and chiru. अब देखिए डिफरेंस पूछ लिया दो स्पीसीज में। अब दो सिमिलर स्पीसीज हैं, उनको आपको वो करना है, उनके फीचर्स को ध्यान पे रखना है ताकि जो है आपको चीज़ें जो हैं वो पता लग पाए। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को खुद देना है कि क्या डिफरेंस है। ये क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है और डेफिनेटली गिव अवे की बात नहीं करूंगा दोबारा से, क्योंकि ये आपकी लेवल ऑफ प्रिपरेशन का टेस्ट है। अब आते हैं सीधे सीधे कि current affairs को आगे हम लोगों ने कैसे लिस्ट किया है। तो कुछ एक टॉपिक को जो है यूपीएससी इस तरीके से पूछ रहा है, आईयूसीएन बेस्ड स्टेटस है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट से है, साइट्स अपेंडिक्स से, से रिलेटेड क्वेश्चंस है, तो इंपॉर्टेंट स्पीसीज जैसे कोरल और एनिमल डाइवर्सिटी, इस तरीके से भी यूपीएससी लगातार क्वेश्चन पूछ रहा है। तो साइट अपेंडिक्स, वाइल्ड लाइफ और आईयूसीएन स्टेटस, इस टाइप से यूपीएससी मेजरली क्वेश्चन पूछ रहा है। अब शुरू करते हैं, कुछ स्पीसीज जान लेते हैं। अब जितने क्वेश्चन हमने डिस्कस किए उनके बारे में जानते हैं। देखिए सी डू गोंग या फिर सी काउ, तो ये इस टाइप का दिखने वाला जीव है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो ये क्या है, ये एक मैमल है। इसका स्टेटस क्या है, आईयूसीएन वल्नरेबल है। ये schedule one of wild life protection act और साइट्स अपेंडिक्स वन में है। इसका हैबिटेट की जब हम बात करें, कोस्टल हैबिटेट्स में है, जो ग्रीन ग्रास मीडोज सपोर्ट करता है वहीं पे ये पाया जाता है। इसके स्पेसिफिक फीचर क्या है कि ये मेराइन हर्बिवोरस एनिमल है। अब इसका डिस्ट्रीब्यूशन की जब भी बात करें, रेड सी, पर्शियन गल्फ में पाया जाता है। इंडिया में कहाँ पाया जाता है, गल्फ ऑफ कच्छ में, और इस वेस्टर्न घाट के आसपास गल्फ ऑफ मन्नार में, ठीक है। और जो gulf of Mannar biosphere reserve है ना, उसमें सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है इसकी, और ये पाया जाता है अंडमान निकोबार आइलैंड में। अब थ्रेट्स की बात कर लेते हैं, वही इंसिडेंटल कैप्चरिंग, बोट स्ट्राइक, जो जो हो सकती हैं सी के अंदर वो सभी हैं, जैसे लॉस ऑफ हैबिटेट, खाने की वो ट्रॉलिंग, जितनी भी चीज़ें हैं। देखिए थ्रेट्स में तो ज़्यादातर चीज़ें रटने की भी ज़रूरत नहीं है, वो बेसिक अंडरस्टैंडिंग से आपको पता चल जाएगा। बस ये पता हो कि वो ज़मीन पे रहता है, आसमान में रहता है या आ, फिर पानी के अंदर रहता है, तो उसके बाद आप चीज़ें कर लेंगे। अब ये देखिए लायन टेल मकाऊ, कुछ कुछ यूपीएससी एस्पायरेंट्स जो है उनकी शक्ल भी तैयारी करते करते कुछ ऐसी ही हो जाती है। वो जो ज़्यादातर समय अपना बिताते हैं कमरों के अंदर, यही कुछ इतनी लंबी दाढ़ी उन लोगों की हो जाती है। तो हंसिएगा मत, ज़रूर सोचिएगा कि कहीं आप भी इस कैटेगरी से नहीं हैं, तो आपका भी जो अभी स्टेटस है वो एंडेंजर्ड स्टेटस है। मैं बता दूं कि ऐसे याद कर लीजिएगा, यूपीएससी की जो तैयारी करते करते लंबे दाल बाड़ी हो जाए, उनका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो एंडेंजर्ड है। उस पर तैयारी की जा रही है कि उनको एंडेंजर्ड से जो है अधिकारी बनाया जाए, मगर अब उनके कर्मों पर भी डिपेंड करता है। अब कंजर्वेशन स्टेटस की जब हम बात करते हैं तो ये है साइट्स का अपेंडिक्स वन, और शेड्यूल क्या है, schedule one part one of wild life protection act 1972 के अंदर ये जो है वो आते हैं। अब हैबिटेट की जब हम बात करते हैं, ये डायर्नल है और अबोरियल है। अब मुझे ये बताइए डायर्नल अबोरियल का मतलब क्या है। अब ये मत कहिएगा कि हम अपनी ही प्रजाति के लोगों को नहीं जानते हैं, जो लोग हैं उनसे मैं बात कर रहा हूँ, तो इसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो ये पाए जाते हैं upper canopy of tropical evergreen forest में, और ये मेनली मानसून एरिया में पाए जाते हैं। अब फीचर्स की जब हम बात करें तो ये ह्यूमंस को अवॉइड करते हैं। अब डिस्ट्रीब्यूशन की भी बात कर लेते हैं भैया, कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। पाए जाते हैं कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, वेस्टर्न घाट और Kudremukh national park, Periyar national park, Silent Valley national park, Shendurney national park, Indira Gandhi national park. इनके लिए थ्रेट क्या क्या है? हैबिटेट लॉस, हंटिंग और इलीगल ट्रेड। तो भैया ठीक हो गया। अब ये देखिए, ये साहब सींग वाले बाबा आ गए जिनको कहते हैं वन हॉर्न राइनो। ये क्या है? मैमल हैं जो कि हर्बिवोरस हैं। आईयूसीएन स्टेटस क्या है? वल्नरेबल है। इनके लिए कंजर्वेशन एफर्ट चलाए हैं भैया हमने, क्या क्या चलाए हैं? चलाए हैं rhino effort twenty, rhino vision 2020, CITES appendix 1 में इंक्लूडेड कराया इनको। हैबिटेट कहाँ कहाँ है? ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, सवन्ना और श्रबलैंड। इनके फीचर क्या क्या हैं? ये अकेले रहना पसंद करते हैं। एडल्ट मेल राइनो जो हैं वो एडल्टहुड में जो है गैदर होते हैं और गेस करते हैं, यानी खूब ज़्यादा तरीके से ये लोग इकट्ठा हो जाते हैं। उसके बाद मेल्स जो हैं उनकी होम रेंज जो होती है डिफाइंड होती है लूजली। अब मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में बताइए कि होम रेंज का मतलब क्या है। ये इकोलॉजी एंड ENVIRONMENT का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। होम रेंज क्या होती है, मतलब कि मैं आपको अगर नहीं पता है तो बता दूं कि अगर मेरा ये वर्क स्पेस है, जैसे कि मैं कोचिंग से घर जाता हूं और घर से कोचिंग जाता हूं, तो मेरा जो है होम रेंज कितनी है, बस कोचिंग से घर, घर से कोचिंग है, ठीक है। एक शॉर्ट एग्जाम्पल। डिस्ट्रीब्यूशन की जब बात कर लेते हैं तो extensively distributed in Ganga plain और नॉर्थ बंगाल, आसाम, इधर ये पाया जाता है। इंडिया में काजीरंगा, ओरांग, पोबित्रा, जबलधारा और दुधवा नेशनल पार्क में पाया जाता है। थ्रेट क्या क्या है? Habitat loss, hunting, illegal trade. अब बात करते हैं फ्लाइंग स्क्विरल की। अब देखिए कुछ इस तरीके की लोमड़ी है, कुछ कुछ यूपीएससी के एस्पायरेंट जो होते हैं ना इस तरीके के भी हो जाते हैं, जो रात को जागते हैं जागते हैं तो उनकी शक्ल लास्ट में ऐसी हो जाती है। तो इसको याद रखिएगा कि इसका स्टेटस ये भी जो है, ये पहला वाला तो जो, जो बंदर था वो तो एंडेंजर्ड था, मगर ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड, वो आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं, जो लड़के तैयारी करते हैं तो उनकी दाढ़ी बढ़ जाती है और जो लड़कियां तैयारी करती हैं उनका मुंह सिकुड़ जाता है। तो इस तरीके से जो है आप ये देख सकते हैं, ठीक है। तो उन लड़कियों का मुंह कुछ इस प्रकार का हो जाता है क्योंकि फैशन कमरे के अंदर नहीं चल पाता है। अब इनका हैबिटेट जब बात करते हैं तो डेसिडियस, कनिफेरस और वुडलैंड्स में ये पाया जाता है। इनके फीचर क्या क्या हैं? अबोरियल है, नॉक्टर्नल है। अब भैया मेरे को अबोरियल का भी मतलब नहीं पता, नॉक्टर्नल का भी मतलब नहीं पता, किसी को पता है तो कमेंट में बता दो, अगर नहीं पता है तो गूगल सर्च करके तब भी कमेंट में बता दो, कुछ तो इज्जत रख लो टीचर की। तो ये इसका जो है ये रात को फ्लाइट के लिए कैपेबल नहीं है। और इसके अलावा जो है बर्ड्स जो होती हैं ये एक दूसरे बर्ड की तरह ये फ्लाई तो नहीं करती हैं, इनको फ्लाइंग स्क्विरल कहा है। तो अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि लड़कियां भी जैसे पापा की परी उड़ती है वैसे ये भी उड़ती होंगी, मगर नहीं, ये पापा की परी उड़ती नहीं है। ये क्या करती है, एक डाल से दूसरी डाल में जो है ग्लाइड करती है और पैराशूट की तरह एक मेम्ब्रेन, ये देखिए ये मेम्ब्रेन जो है ये काम करती है ताकि ये जो है एक ग्लाइडर आपने देखा है जैसे क्रिश मूवी में क्रिश उड़ता है उस तरीके से ग्लाइड करते हैं एक दूसरे से, दूसरे एक फ्लोर से दूसरे उसमें, ठीक है। अब बात करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन, इनका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ रिस्ट्रिक्ट है? नामदापा में, अरुणाचल प्रदेश में। इनके लिए थ्रेट्स क्या क्या हैं? पोचिंग, हंटिंग, एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। अब आगे और बढ़ते हैं तो भैया हंसी आ रही हो तो रोको ना मत, बिल्कुल हंसते हंसते पढ़ेंगे। अब ये आ गए हैं शेर खान। जब यूपीएससी के आप वो बन जाएंगे ना बादशाह यानी आईएएस बन जाएंगे, तो इस तरीके से कुछ बैठे होंगे शेर शाह, तो उनका स्टेटस भी एंडेंजर्ड है क्योंकि हजार लाखों में एक बनता है। तो अब ये याद रखिएगा, पहले का स्टेटस क्या था, जो बंदर था वो भी आ, आ, कुछ पाए जाते हैं, मतलब कुछ ही पाए जाते हैं तो इंडेंजर्ड होता है। अब जो लड़कियां होती हैं वो तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है ना, सौ में एक लड़की आती होगी तैयारी करने, उसके बाद भी उनका मुंह सिकुड़ जाता है। तो आपको स्क्विरल का भी याद रखना है कि सिकुड़ा हुआ है, और बंदर का भी याद रखना है, और यहाँ पे टाइगर साहब आ गए हैं तो इनका भी एंडेंजर्ड है। शेड्यूल वन में है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के, अपेंडिक्स वन है साइट की, और प्रोजेक्ट टाइगर इनके लिए शुरू किया है शेर खान के लिए भैया प्रोजेक्ट टाइगर है, ठीक है। हैबिटेट की जब हम बात करें इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, ये tropical moist evergreen forest, tropical dry forest, tropical sub tropical moist deciduous, mangrove, sub tropical temperate upland, alluvial grassland, ये तो भैया सभी जगह लगभग लगभग पाए जाते हैं, ठीक है शेर खान साहब। मगर इनका जब हम फीचर्स की बात करें तो नेशनल एनिमल है ये भैया बांग्लादेश के, याद रखिएगा बांग्लादेश, वो बांग्लादेश जिसको भारत ने आज़ाद कराया था, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन की जब हम बात करें तो बंगाल टाइगर कहाँ कहाँ फाउंड होता है, ये फाउंड होता है प्राइमरली इंडिया के स्मॉलर पार्ट्स में, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, चाइना, म्यांमार यहाँ भी पाया जाता है, सुंदरबन ऑफ इंडिया के यहाँ भी पाया जाता है। और ये एकमात्र सुंदरबन ही ऐसा एरिया है जहाँ पर मैनग्रोव में भी रहते हैं शेर खान साहब। तो इनके लिए थ्रेट क्या क्या है, हंटिंग, लॉस और हैबिटेट। कोई शक नहीं, अगली बार यूपीएससी पूछ ले कि the only animal living in mangroves is, तो शेर खान साहब का नाम याद रखिएगा कि इंडेंजर्ड हैं, शेड्यूल वन में हैं और ये पाए जाते हैं। अब देखिए कुछ कुछ लोगों के दाढ़ी उगती है तो कुछ कुछ लोगों के बाल जो होते हैं ऊपर को बढ़ते जाते हैं। तो अब याद रखिएगा कश्मीरी स्टैग की तरह जिन लोगों के बाल ऊपर हैं यूपीएससी एस्पायरेंट्स के, वो भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, क्योंकि यूपीएससी एस्पायरेंट्स हमेशा सीरियस होता है। तो ये कहाँ कहाँ इंक्लूडेड है, ये schedule one wild life protection act 1972, Jammu Kashmir wild life protection act 1978, इनके लिए चलाया गया भैया प्रोजेक्ट हंगुल, ठीक है, कश्मीरी है, कश्मीरी स्टैग के लिए ये पाए जाते हैं डेंस रिवराइन फॉरेस्ट और इन हाई वैली माउंटेन में। इनकी सब स्पीसीज की जब हम बात करें, एल्क नेटिव, ये सब स्पीसीज हैं एल्क एल्क के, और ये इंडिया के नेटिव हैं, एंडेमिक हैं जम्मू और कश्मीर के। इनका डिस्ट्रीब्यूशन की जब हम बात करें, Kashmir valley, northern Chamba district Himachal की, और ये प्रोटेक्ट किए जाते हैं कहाँ, Dachigam national park, Zabarwan range of western Himalaya. इनके लिए भी क्या हैबिटेट लॉस, हंटिंग, पोचिंग, यही चीज़ें इनके लिए भी होंगी। जितने ये जानवर होंगे ना, उनको या तो आदमी मार के खाएगा या इनकी खाल उतारेगा, यही चीज़ें जो होंगी उनके मेजर एक्सटिंक्शन के कारण होंगे। आप लोग सोच रहे होंगे इतने वेगली क्यों डिफाइन कर रहे हैं, क्योंकि सामान्य भाषा में आपको चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ में आए, इसीलिए कॉमन लैंग्वेज का यूज़ किया जा रहा है। तो इंडियन गजेल की बात कर लेते हैं। अब देखिए कुछ एक ऐसे होंगे ना जिनकी दाढ़ी भी कुछ इस तरीके से खड़ी हो जाएगी, तो ऐसे लोगों को जो होंगे वो हजार में एक होते हैं, तो उनको आप लोग बिल्कुल कंसर्न में ही मत करिएगा। जिनकी दाढ़ी नीचे को बिल्कुल इनके इसके सींग की तरह, चिंकारा कहिएगा उसको। जब अगली बार से कोई ऐसी दाढ़ी वाला दिखे ना तो उसका नाम चिंकारा रख दीजिएगा। तो चिंकारा जो होगा वो हमेशा लीस्ट कंसर्न, उस पर बातों पर कभी ध्यान ही मत दीजिएगा। ये कहाँ यू कहाँ यू होता है, ये होता है schedule one wild life protection act appendix one side की। ये पाया कहाँ कहाँ जाता है, arid, plain hill, grassland, desert area, dry scrub और लाइट फॉरेस्ट। अब इसके फीचर की बात कर लेते हैं। एशियाटिक एंटीलोप स्मॉलेस्ट है एशियाटिक एंटीलोप का, और ये ह्यूमन इंटरवेंशन को जो है अवॉइड करता है। इसका डिस्ट्रीब्यूशन की जब बात करते हैं, western central India through Pakistan, south western Afghanistan, north Iran, desert of western India etcetera etcetera में ये पाया जाता है। अब थ्रेट्स की जब हम बात करते हैं, excess hunting in Iran, Pakistan etcetera etcetera ये पाया जाता है। अब बात करते हैं फौना में रेड पांडा की। तो देखिए भैया, ये पांडा जी जो है ना हमारे, कुछ यूपीएससी एस्पायरेंट होते हैं, खाते पीते सो जाते हैं। तो याद रखिएगा, जो भी आपके दोस्त ऐसा हो, मेरे भी कई मित्र ऐसे हैं जो खाते पीते सो जाते हैं, तो उनको देख के मैं रेड पांडा को याद कर लेता हूँ, भैया उसका नाम रख दीजिएगा रेड पांडा। तो ये भी इंडेंजर्ड होते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग तो सीरियस ही होते हैं। जो दस हज़ार लोग लिखते हैं वो तो कम से कम, मैं सीरियस नहीं बोलूँगा, वो सिंसियर एस्पायरेंट होते हैं। जो सीरियस होते हैं वो सो जाते हैं, ठीक है। सीरियस होकर हॉस्पिटल नहीं जाना है, सिंसियर होकर पढ़ाई करनी है, ठीक है। कंजर्वेशन एफर्ट्स की जब हम बात करते हैं, साइट्स अपेंडिक्स वन में है, पाए जाते हैं टेम्परेट फॉरेस्ट में। इनके फीचर की जब बात करें, state animal of Sikkim, West Bengal, Arunachal Pradesh, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। अबोरियल और नॉक्टर्नल का शायद अभी तक आपने गूगल सर्च नहीं किया, सर्च करके मुझे बता दो भैया अबोरियल और नॉक्टर्नल, ताकि अगले लेक्चर में मैं समझा सकूँ भैया कि अबोरियल और नॉक्टर्नल का मतलब क्या होता है। तो ये फीट किस पे होते हैं, बैम्बू पे होते हैं, एग खाते हैं, बर्ड खाते हैं, इंसेक्ट खाते हैं। अकेला प्राणी है। देखिए कुछ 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 लोग जो होते हैं ना अकेले प्राणी, मैं वो क्या बोल रहा हूँ कि वो मोटे जो भी एस्पायरेंट्स होते हैं वो अकेले आदमी होते हैं, रात को पढ़ने वाले लोग होते हैं। देखिए बिल्कुल बिल्कुल यूपीएससी एस्पायरेंट की जर्नी से कंपेयर कीजिएगा। और दिन के समय जो है सेडेंट्री रहते हैं। अब सेडेंट्री का भी मतलब पूछेंगे भैया तो क्या मतलब है भैया यूपीएससी की तैयारी करने का, आपको अगर इतना नहीं पता है तो। रेड पांडा की जो बात करते हैं, ये टेम्परेट फॉरेस्ट हिमालय रेंज के वहाँ पे पाए जाते हैं, और foothill to Nepal, foothill of western Nepal and China in east, ठीक है। आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझा रहा हूँ। डिस्ट्रीब्यूशन की जब भी बात करते हैं, ईस्टर्न हिमालय से साउथ वेस्टर्न चाइना तक पाए जाते हैं, मेनली कंचनजंगा नेशनल पार्क का। आदमी कहेगा भैया कंचनजंगा की स्पेलिंग तो गलत हो गई, तो भैया मोदी जी को लेटर लिख लो, स्पेलिंग बदलवा लो तो दूसरा हो जाएगा। तो ये कहाँ है, सिक्किम में। न्योरा नेशनल पार्क कहाँ है, वेस्ट बंगाल में। नामडाफा कहाँ है, अरुणाचल प्रदेश में। सिंह लीला नेशनल पार्क कहाँ है, वेस्ट बंगाल में। अब इसको थ्रेट क्या क्या होंगे, fragmentation of habitat, degradation due to commercial logging, expansion, agriculture land use, natural disaster, bamboo की फ्लावरिंग रुक जाती है। अभी न्यूज में था कि बम्बू की फ्लावरिंग किस वजह से रुक रही है, तो आप मेरे को बताइए कि भैया क्यों रुक रही है बैम्बू की फ्लावरिंग और उसको क्या कहते हैं, उस प्रोसेस का नाम बताइए मुझे। जो नहीं बताएगा तो यूपीएससी की तैयारी फिर मैं बोल रहा हूँ, झोला उठाओ वापस जाओ, ठीक है। अब पिग्मी हॉग की बात करते हैं। अब देखिए कुछ कुछ लोग पिग्मी हॉग भी हैं, कैसे बने हैं यूपीएससी की तैयारी में, वो भी आगे जानेंगे। तो ये क्या है, ये मैमल है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज है ये अभी, जो खूब खा पी के ना मोटे तगड़े हो जाते हैं, बिल्कुल कटने के लिए तैयार, और पाँच पाँच दस दस साल से जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं वो कुछ इस तरीके से हो जाते हैं, वो उनकी स्पीसीज याद रखिएगा, वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज है। कंजर्वेशन एफर्ट की जब हम बात करते हैं तो रिलेटिवली अनडिस्टर्ब्ड रहती है, तराई रीजन में ये पाए जाते हैं। वर्ल्ड का स्मॉलेस्ट पिग है, मैं अब ये मत कहिएगा कि ये यूपीएससी एस्पायरेंट को ट्रोल कर रहा है, तो बिल्कुल नहीं, ये वाली लाइन यूपीएससी एस्पायरेंट के लिए नहीं है। इंडिकेटर स्पीसीज है, ग्रासलैंड इकोसिस्टम में पाई जाती है। इंडिकेटर स्पीसीज का मतलब आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे, नहीं तो हम लोग अगले लेक्चर में बताएंगे। मगर मेरे हिसाब से सभी लोगों ने पढ़ा है तो बिल्कुल बता दीजिए किस चीज़ को इंडिकेट करती है इंडिकेटर स्पीसीज। डिस्ट्रीब्यूशन में जब हम बात करें, पहले यह पाया जाता था इंडिया में, नेपाल, भूटान में, अब खाली खाली आसाम मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में पाया जाता है। तो ये एक्सटिंक्ट एंड वाइल्ड भी स्पीसीज होती है आईयूसीएन की। क्या ये उसमें जाने की कगार पर है? अगला क्वेश्चन मेरा आप लोगों से है, तो जरूर आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में। थ्रेट की जब हम बात करें तो habitat loss, hunting, illegal trade इसका थ्रेट है। अब आगे बढ़ते हैं तो जान लेते हैं आगे किस प्रकार से कौन कौन सी फ्लोरा फौना हमारी जो है न्यूज में है। तो अब हम बात कर रहे हैं ओलिव रिडले टर्टल की। अब हम बात करते हैं, देखिए ओलिव रिडले टर्टल इस तरीके से दिखते हैं, पर फैले हुए, बिल्कुल लेटे हुए, सेल से बाहर निकले हुए, कंफर्ट जोन से थोड़ा बाहर, जो धीरे धीरे चलते हैं और यूपीएससी क्वालिफाई करते हैं, ये उसी कैटेगरी में आते हैं। और ऐसे कुछ लोग जो होते हैं ये विरले ही होते हैं, इनको वल्नरेबल सेक्शन में माना जाता है, ठीक है। तो मान लीजिए आप क्या हैं, ओलिव रिडले टर्टल। जो जो ओलिव रिडले टर्टल हैं मेरे को एक बार बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो इनका कंजर्वेशन एफर्ट की जब हम बात करते हैं, appendix site one, appendix one of CITES, schedule one of wild life protection act में ये पाए जाते हैं। और इनके हैबिटेट क्या है, warm tropical water, primarily Pacific, Indian Ocean और अटलांटिक ओशन। फीचर क्या क्या है, मास नेस्टिंग करते हैं जिसका नाम है अरिबाडास। तो मुझे बताइएगा अरिबाडास में क्या क्या करते हैं ये। मास नेस्टिंग का मतलब क्या हुआ, एक साथ आके नेस्टिंग करना, ठीक है। कार्निवोरस होते हैं मेनली, तो बच के रहिएगा भैया, आप जाएं कछुए को खाने और कछुआ ही आपको चबा जाए तो इससे भी बचिएगा। तो ये क्रिएचर पे फिट करते हैं, जैसे jelly fish, snail, crabs, shrimps, इनके ऊपर ही जो है फिट करते हैं। नेस्टिंग साइट कहाँ कहाँ पर है, होप आइलैंड को, Coringa wild life sanctuary Andhra Pradesh, map पे देख लीजिएगा। Gahirmatha beach Odisha, Astaranga coast Odisha, beach of Rushikulya river, Devi river mouth. अब इन पे थ्रेट्स क्या क्या होंगे, पोचिंग कर रहे हैं मीट के लिए। अब मैंने कहा कि आप मत खा दीजिएगा, ये आपको खा देगा यहाँ तो आदमी तो उससे बड़ा तो कौन है फिर शिकारी। Shell, leather, pet trading, accidental killing by adult. तो इस तरीके से जो जो चीज़ें हो सकती हैं कोस्ट पे रख के देखिएगा ना भैया, टर्टल है तो इसके साथ क्या क्या हो सकता है। ऑप्शंस में यूपीएससी जब भी पूछे तो बता दीजिएगा भैया ओलिव रिडले टर्टल है, ये ये चीज़ें हो सकती हैं। अब देखिए पीछे एक ऑप्शन दिया था चिंकारा का और एक दिया था मैंने डियर का। उसी प्रजाति का दूसरा जीव जो वल्नरेबल है उसका नाम है स्वैम्प डियर, जिसके भी बाल ऊपर को खड़े रहते हैं, तो इसका भी आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल है। Schedule one wild life protection act 1972, appendix में जो है वन में है, साइट्स में। हैबिटेट कहाँ होगा, जिससे इसके बाल हैं ये ज़्यादा लंबे ग्रासलैंड्स में रहना पसंद करेगा। इसके अलावा स्वैम्प लैंड में ये पाया जाएगा। फॉरेस्ट टाइप जो है ड्राई से मॉइस्ट डेसिडियस एवरग्रीन में ये पाया जाएगा। Grassy foodland, wooded area etcetera etcetera में ये पाया जाएगा। फीचर्स क्या क्या हैं, मध्य प्रदेश का और उत्तर प्रदेश का ये स्टेट बर्ड, स्टेट एनिमल है। अब कमेंट में फिर बोल देंगे कि भैया स्टेट बर्ड बोल दिए, तो ध्यान रखिएगा। डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, सेंट्रल नदर्न इंडिया में पाया जाता है, सदर्न नेपाल में पाया जाता है। इंडिया के स्टेट्स कौन कौन से हैं जहाँ ये पाया जाता है, Ganges river, Brahmaputra river, Kaziranga Kanha national park Madhya Pradesh में है, जो दुधवा नेशनल पार्क कहाँ है? Uttar Pradesh. Manas national park Assam, Kaziranga national park कहाँ है? आसाम में। इसके थ्रेट्स क्या क्या हैं? Poaching, destruction of wetlands. अब बात कर लेते हैं खड़ाई कैमल की। तो ये क्या क्या हैं? ये पाए जाते हैं, इनका टाइप क्या है? मैमल। अब ये देखिए खड़ाई है, ये खड़ाई मतलब चढ़ाई, चढ़ाई क्या करेंगे? पानी में चढ़ाई कर रहे हैं, वो कौन से हैं? वो है खड़ाई। तो अब कुछ कुछ यूपीएससी एस्पायरेंट नहीं है यहाँ पर, ये थोड़ा ज़्यादा टफ हो गया यूपीएससी एस्पायरेंट वालों के लिए। तो ये पानी में तैर के जा रहे हैं, ठीक है। एकमात्र हजारों में एक जो आईएएस, आईपीएस, आईएफएस जो जॉब छोड़ देते हैं, मतलब मैं सीधे बोलता हूँ जो आईएएस निकाल के जॉब छोड़ते हैं वो हैं खड़ाई खड़ाई कैमल, जो करते हैं चढ़ाई, जिनका आईयूसीएन स्टेटस है क्रिटिकली इंडेंजर्ड। ये पाए जाते हैं एरिड कोस्टल इकोसिस्टम में। कहाँ पाए जाते हैं? गुजरात के डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ है इनका? गुजरात में। इनके फीचर क्या क्या हैं? ये स्विमिंग जानते हैं, ये गुजरात के भुज एरिया में पाए जाते हैं। सैलाइन और मैनग्रोव ट्रीज को भी ये ग्रेस कर लेते हैं, और ये टॉलरेंट है किसके लिए? सैलाइन वाटर के लिए। स्विम कर सकते हैं तीन किलोमीटर तक मैनग्रोव की सर्च में। और ये डिस्टिंक्ट हैं अदर कैमल से क्योंकि इनकी राउंडेड बैक होती है औरों के बजाय, और पाँव बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं, और ये डोमेस्टिक ब्रीड भी है। और ये इनको थ्रेट्स क्या क्या हैं? देखिए, क्योंकि आ, कौन से एरिया में रह रहे हैं? स्वैम्पी और मार्शी एरिया में, तो यहाँ पर जो है सॉल्ट माइनिंग होती है, मतलब क्या करते हैं, बड़े-बड़े गड्ढे खोद देते हैं जिनमें जो है पानी भर दिया जाता है और उससे जो है नमक निकाला जाता है। तो ये इनके हैबिटेट डिस्ट्रक्शन का कारण है। अब बात करते हैं वाइल्ड एस की, तो वाइल्ड एस को देख लेते हैं। अब उसको दूसरे तरीके से मत लीजिएगा। तो इनका टाइप क्या है? वाइल्ड एस का टाइप है मैमल। तो आईयूसीएन स्टेटस क्या है? एंडेंजर्ड 2015 में था। अभी क्या है करंट स्टेटस आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अभी भी कुछ है मिलता जुलता ही है, मगर आप बताइए क्या है हैबिटेट क्या है इनका? Saline desert, run arid grassland और प्रेफर्ड ENVIRONMENT इनका क्या क्या है, यही है। अब फीचर्स की जब हम बात करें तो ये और क्या कहते हैं इनको, घोरखाड़, गुड़खोर ये कहते हैं। और ये फास्टेस्ट इंडियन एनिमल है, हर्बिवोर है, ये एंडेमिक स्पीसीज है इंडिया की। ये डिस्ट्रीब्यूशन की जब हम बात करें तो रन ऑफ कच्छ, उसके सराउंडिंग एरियाज, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और साउथ ईस्टर्न ईरान। एंड थ्रेट्स क्या क्या होंगे, वही हैबिटेट खा वो कर दिया, कुछ नई डिजीज आ गई, और जैसे प्रोलिपस जुलीफेरा है, ये क्या एक इन्वेजिव स्पीसीज है, घुस जाएगी पेड़ों के बीच में और सारे इनके जो डिस्ट्रीब्यूशन वाला एरिया वो खत्म कर देगी। इंक्रोचमेंट और ग्रेजिंग बाय मालधारी, अब ये मालधारी क्या है ये मुझे बताइए भैया कमेंट सेक्शन में, कितना जानोगे भैया, फ्री में कितनी चीज़ें जानोगे। अब चीता की जब हम बात करते हैं, देखिए भुट्टे भुट्टे वाला एक ही एक ही जीव है जो ऐसा दिखता है, जिसके पूरे शरीर में थोड़े थोड़े चकत्ते हैं, तो कुछ कुछ होंगे जिनके पड़ते पड़ते जो है मुंह में दाने वगैरह हो जाते हैं। तो याद रखिएगा चीता कौन है, वो यूपीएससी एस्पायरेंट जिसके मुंह में खूब सारी फुंसी फोड़े हो चुके हैं, और इनका भी स्टेटस जो है वल्नरेबल होगा, साइट्स अपेंडिक्स वन में पाए जाएंगे। हैबिटेट क्या होगा इनका, ड्राई फॉरेस्ट, श्रब फॉरेस्ट और सवन्ना में पाए जाएंगे। फीचर क्या क्या है इनके, चीता जो है fastest land animal declare extinct declare हो गया था 1952 में। और इंडिया में जो है लार्जली कौन सा पाया जाता है, एशियाटिक चीता, जिसको कहते हैं एसिकोनिक्स।
जुप्ताओस वेंटिकस, बड़ा हार्ड नाम है, बदलवाने के लिए मोदी जी को एक लेटर हम लोग लिखेंगे मिलके, बताइएगा, साथ में लिखेंगे। तब तक के लिए इसको ये ऐसी ही याद रखना है। और ये डाइड कब हुआ, कब लास्ट जो था वो 1947 में छत्तीसगढ़ में। डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ है, north southern and south eastern Africa और few localities in Iran. Threats क्या क्या है, man animal conflict, habitat loss, poaching, hunting, और वो तो है ही कि भैया जैसे अंग्रेज पूरे निपटा दिए थे उस तरीके से आज भी कुछ कुछ लोग शान शौकत के लिए जो इनकी हंटिंग के लिए आज भी निकलते हैं इलीगली, उसके लिए भी एक लेटर हम लोग मिलकर लिखेंगे। अब आ जाते हैं भैया, ये माता रानी की सवारी नहीं है, ये सवारी है देश की, इसको कहते हैं गैंगेटिक डॉल्फिन। देख नहीं सकती है मगर फिर भी नेशनल एनिमल ऑफ इंडिया है, शेड्यूल वन में जो है ये इंक्लूडेड है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के, साइट्स अपेंडिक्स वन में है। हैबिटेट क्या है इसका, फ्रेश वाटर रिवराइन इकोसिस्टम, ये इंडिकेटर स्पीसीज है फ्रेश वाटर की। इंडिकेटर स्पीसीज जो कुछ स्पेसिफिक चीज़ें इंडिकेट करती है, क्या करती है कमेंट सेक्शन में बताइए। और ये हंट कैसे करती है, ये यूवी वेव जैसे कि वो करता है ना, उल्लू को आपने सुना होगा कि यूवी वेव्स छोड़ता है, वैसे ये भी छोड़ती है, बाउंस बैक होती है और इसके पास आती है और ये जो है प्रे को अपने कैच करती है। तो ये नेशनल एक्वेटिक एनिमल जो कब डिक्लेयर हुआ था 2009 में। इसके डिस्ट्रीब्यूशन की जब हम बात करें तो ये गैंगेस, ब्रह्मपुत्र, मेघना रिवर में, Karnaphuli, Sangu river system of Nepal में भी पाया जाता है, बांग्लादेश में भी पाया जाता है। कुछ स्पीसीज जो हैं इसके एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं फ्रॉम डिफरेंट रेंजेस। इस पे थ्रेट क्या है, habitat due to water pollution, hunting और कैचिंग एंड फिश ट्रैप। अब सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, कुछ लोग जो है मगरमच्छ हो जाते हैं, वो खाते हैं और अमर हो जाते हैं। तो इस टाइप के जो यूपीएससी एस्पायरेंट है, दिन में खाया और पढ़ते हैं और वो अमर हो जाते हैं, उस टाइप के वो क्या है, उनको तो ध्यान ही नहीं देना चाहिए क्योंकि वो तैयारी ही नहीं कर रहे होते हैं। तो इनके ये कहाँ कहाँ इंक्लूडेड हैं, schedule one wild life protection act nineteen seventy two, project crocodile, coastal habitat and mangroves में पाए जाते हैं। फीचर्स क्या क्या है, लार्ज रेप्टाइल ऑन प्लेनेट। अब डिस्ट्रीब्यूशन की जब हम बात करते हैं, solid native to salt water habitat, brackish wetland कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, coast across South East Asia, Sundanic region of North Australia, micron Micronesia. और इनके लिए क्या क्या थ्रेट है, hunting for eggs and skin. अब घड़ियाल पे आ जाते हैं। देखिए कुछ लोगों का जो है मुंह बहुत चलता है, जो आपको ज्ञान बहुत ज़्यादा देंगे, याद रखिएगा। आपको ऐसे लंबे मुंह वाला है ना जो आपको ज़्यादा ज्ञान दे, उससे कहिएगा घड़ियाल चुप हो जा, तो उसका आईयूसीएन स्टेटस क्या होगा, वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड होगा। कंजर्वेशन एफर्ट्स की जब हम बात करेंगे, कहिएगा तू schedule one wild life protection act 1972 का जो है वासी, और तेरे को साइट्स अपेंडिक्स वन में हम लोग डालेंगे, तो समझ जा आज भी, ठीक है। अब बात करेंगे इसके हैबिटेट की, तो रिवराइन हैबिटेट में जो है पाया जाता है। ये मेल घड़ियाल जो है डिस्टिंक्टिव बॉस है पूरे, ए, उसके मुंह के आगे ना एक छोटा सा स्नाउट होगा। ये देखिए ये जो स्नाउट है ये मेल के आगे होगा, तो ये रिजेंबल करेगा एक घड़े की तरह। तो इसको घड़ियाल कहने का मतलब क्या है, जो घड़े की तरह दिखता है वो घड़ियाल है, ठीक है। जो घड़े की तरह सोता है वो भी घड़ियाल है, जो घड़े की तरह दिखता है वो भी घड़ियाल है, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन की जब हम बात करें, सारे मेजर सिस्टम में पाया जाता है, इरावाड़ी रिवर में पाया जाता है, इंडस रिवर में पाया जाता है। Distributed to two percent of the formal range of India, Girwa river, Chambal river, Ken river, Son river, Mahanadi river, Ramganga, two national park कौन कौन से हैं वो, चंबल सेंचुरी, ठीक है, Katarni Ghat wildlife sanctuary, Nepal में कहाँ राप्ती नारायणी रिवर सिस्टम में। थ्रेट क्या क्या है, हंटिंग कर देंगे इसके खाल के लिए, रिवराइन जो है वैसे ही कम हो रही है, बैराज बनाते रहे, इरिगेशन कैनाल बनाते रहे, तो इस तरीके से ये चीज़ें जो हैं उनके लिए हैबिटेट में वो कर रही हैं। अब ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, अब देखिए इस टाइप की एक चिड़िया होती है जो केवल लक्ष्य पे जो है ध्यान दिए रहती है, वो तो उसका ना, इसका टाइप क्या है, ये बर्ड है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, साइट्स अपेंडिक्स वन में है, schedule one wild life protection act में है और प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड इसके लिए जो है चलाया जा रहा है। इसके अलावा हैबिटेट की बात जब हम करें, एरिड सेमी एरिड ग्रासलैंड में पाई जाती है, शॉर्ट स्क्रब में भी पाई जाती है, झाड़ियों वाली जगह में, लो इंटेंसिटी कल्टीवेशन, फ्लैट और जेंटली अनड्यूटिंग टेरेंस में भी ये पाई जाती है। अब फीचर्स की जब हम बात करें, heaviest of all flying birds, ठीक है, सबसे बड़ी मोटी तगड़ी, अब खाने की बिल्कुल कोई नहीं सोचेगा यूपीएससी के एस्पायरेंट्स से सभी। डिस्ट्रीब्यूशन की जब हम बात करें तो ये adjoining areas of Pakistan of India birds जो है ये पाई जाती है पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, चंडीगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु सभी जगह पाई जाती है। याद रखिएगा नाम, कोई न्यूमोनिक बना लीजिएगा। और बस्टर्ड जो है रिस्ट्रिक्ट कहाँ कहाँ है, आंध्र प्रदेश, गुजरात, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, राजस्थान, ये कहाँ कहाँ पाई जाती है। Desert national park Rajasthan, Rolduppu wildlife sanctuary Andhra Pradesh और करेका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मध्य प्रदेश में। थ्रेट के क्या हैं, habitat loss, hunting, sand mining और स्टोन क्वेरिंग। अब आगे बात कर लेते हैं ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल की बात कर लेते हैं। भैया लंबी चोच वाले भी कुछ लोग होंगे जो रंग बिरंगी चोचों के साथ हमेशा रंग बदलते रहेंगे, कहेंगे आज यूपीएससी, कल बीपीएससी, कल सीजीपीएससी, तो ऐसे लोगों के लिए कहिएगा तो जो है ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल है, तेरा स्टेटस जो है वल्नरेबल है, कंजर्वेशन स्टेटस तेरा क्या है, ये अपेंडिक्स वन है और ये कहाँ पाया जाता है फॉरेस्ट इकोसिस्टम में। ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल की जब हम बात करते हैं तो ये Bhutan, Nepal, mainland of South East Asia, Indonesian island, Sumatra, north eastern region of India, subcontinent, यहाँ यहाँ ये पाए जाते हैं। वेस्टर्न घाट के फॉरेस्ट में भी ये पाए जाते हैं along with Himalayas. State bird इसके फीचर की बात करें तो केरला और अरुणाचल प्रदेश की है और ये फ्रूगिवोरस है। अब मुझे पता ही है भैया फ्रूगिवोरस क्या है, मुझे नहीं पता, आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में, पता भी होगा मैं नहीं बताऊंगा, आपको बताना पड़ेगा क्योंकि आप भी यूपीएससी के एस्पायरेंट है। अपॉर्चुनिस्ट है, ये प्रे करती है small mammals, reptiles etcetera. Culturally बहुत सिग्निफिकेंट है, कहते हैं कि इसके जो चोंच और बालों को निकाल के जो है गले में रोज माला धारण करेगा तो वो यूपीएससी का जो है एग्जाम क्वालिफाई कर देगा। मारने मत चले जाना क्योंकि ऐसा मैं नहीं, ये कुछ ट्राइब्स ऐसा मानती है कि जादू टोने के लिए इस बर्ड का इस्तेमाल होता है। लॉस क्या क्या है, हंटिंग और हैबिटेट लॉस, वही जादू टोने से इसलिए मारना। अब एक और लंबी सींग वाला आ गया, इसके बाल थोड़े कम खड़े हैं, इसका स्टेटस क्या है, इसका इसको कहते हैं संगाई ब्रो एंटीलीर डियर या फिर इसको डांसिंग डियर। डांसिंग ये अब डांस नहीं करता है, ये झूमता है इधर से उधर, उधर से इधर, तो इसलिए इसको डांसिंग वो कहते हैं। ये लिस्ट है schedule one wild life protection act और साइट्स की अपेंडिक्स वन में। हैबिटेट की जब हम बात करें ये फ्लोट करता है मार्शी ग्रास लैंड में। इसके फीचर्स की जब हम बात करें एंडेमिक है, रेयर सब स्पीशीज है एंड एल्टर्ड डियर की, ये मणिपुर में ही पाया जाता है। स्टेट एनिमल है मणिपुर का, ठीक है। इसके अलावा ये Keibul Lamjao national park Loktak lake में जो है, लोकतक लेक में पाया जाता है। लोकतक लेक को और क्या क्या कहते हैं, फुमदी भी कहते हैं। One of the seven अभी लोकतक लेक की यहाँ पर बात लिखी गई है कि ये सेवन रामसर साइड में है, फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, तो ये चीज़ें हम लोग आगे बात करेंगे। अभी हम बात कर रहे हैं केवल केवल स्पीसीज की डिस्ट्रीब्यूशन की जब हम बात करते हैं मणिपुर में, और थ्रेट क्या होगा, वही पोचिंग और हैबिटेट डिस्ट्रक्शन, ठीक है। अभी लेदर बैक टर्टल है, अब नाम से ही पता चल रहा है, पोचिंग, इंटेंस एग कलेक्शन और फिशरी, तो ये तो इसके थ्रेट्स हो गए। ये रेप्टाइल है जो सोए रहता है, वल्नरेबल स्पीसीज है, listed in appendix 1 and schedule 1 of wild life protection act. Habitat क्या होगा, ओशन इकोसिस्टम। फीचर क्या है, largest of all living turtle, fourth heaviest modern reptile behind 3 crocodile. इसका डिस्ट्रीब्यूशन की जब हम बात करते हैं, सर्कम ग्लोबल है और वर्ल्ड के ओशन में सभी जगह पाया जाता है except Arctic, Antarctic. Nesting site जो है इसकी ट्रॉपिक है, नॉन नेस्टिंग रेंज कौन सी है, सब पोलर रेंजेस। तो ये बातें आप याद रखिएगा यूपीएससी के एग्जाम के लिए। स्नो लेपर्ड्स है, उसके बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं, फिर लगभग लेक्चर हमारा एंड की ओर है। तो स्नो लेपर्ड क्या है, ये मैमल है, वल्नरेबल स्पीसीज है। देखिए ये भी हज़ारों में एक पाया जाता है जो अपने लक्ष्य की ओर ध्यान करते हुए पोस्ट होते हैं आईएफएस में और यूक्रेन जैसी जगह में राजदूत का काम करते हैं, तो उनको कहते हैं स्नो लेपर्ड। तो जैसे यूक्रेनी राजदूत को हमारा सलाम है जो आज यूक्रेनियन क्राइसिस में ऑपरेशन गंगा चलाकर सभी भारतीयों को वापस ला रहे हैं। तो ऑपरेशन गंगा क्या है वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो इनके कंजर्वेशन स्टेटस की जब हम बात करते हैं तो ये साइट्स अपेंडिक्स 1 में है, schedule 1 of wild life protection act. Habitat की जब हम बात करें तो जैसे कि आपको पता है स्नो में है तो सब, आ, सब एल्पाइन रेंज जोन्स पे पाया जाएगा, अबाउट 3000 टू 4500 मीटर। इनकी जो रेंज है वो कहाँ कहाँ है, western Afghanistan to Mongolia, China, तो हिमालयन टिबेटियन प्लेट्यू। इनके फीचर की जब हम बात करें हिमाचल प्रदेश के स्टेट बर्ड ये है, स्टेट एनिमल ये है। अब कई लोग इसको क्रॉप करके खाली स्टेट बर्ड वाला मेरा जो है वो वायरल कर देंगे, तो प्लीज़ ऐसा मत करें। डिस्ट्रीब्यूशन की जब हम बात करें तो हिमालय और अल्टाई माउंटेन ऑफ रशिया में ये पाए जाते हैं, जम्मू कश्मीर में पाए जाते हैं, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, सब जगह ये पाए जाते हैं। आप थ्रेट्स की बात करें वही पोचिंग करेंगे, इनके दांत, आँख, नाक, मुंह सब बिकते हैं। तो अब यूपीएससी की तैयारी छोड़ के जाना मत, क्योंकि इनके कंजर्वेशन के लिए हमें काम करना है। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के लिए अगली सीरीज से हैं, जैसे आईयूसीएन की रेड डेटा बुक के बारे में आपने अभी तक पीछे बहुत सारे क्वेश्चन पढ़े, तो एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए, इसका आंसर मैं थोड़ी देर में आप लोगों को बताऊंगा। तो इनमें से क्या-क्या चीज़ें कंसिस्ट करती है, तो इसका आंसर है बी। बी बोले तो टू ओनली, जो कि थ्रेटेंड प्लांट और एनिमल स्पीसीज के बारे में बात करती है। अब अगले क्वेश्चन पे बातें हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है हमारे। In India if species of tortoise is declared protected under schedule 1 of wild life protection act, what does it imply? तो इसका आंसर ए है। अब तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Consider the following statement, most of the world coral are on tropical water. तो इसका आंसर जो है वो डी है। अब आगे और बढ़ते हैं, फाइनल क्वेश्चंस की ओर हम लोग आ गए हैं। आज का लेक्चर लगभग एंड होने के लिए है, ज़्यादा टाइम आप लोगों का ले लिया हूँ, समय चाहता हूँ उसके लिए, बट I think ये लेक्चर मोस्ट ऑफ the YouTube पे अवेलेबल लेक्चर से आपके काफ़ी वो होगा। Which of the following have coral reefs, तो इसके आंसर दीजिए। इसका आंसर जो है, इसका आंसर है आंसर नंबर ए, जो कि है 1, 2 एंड 3। अब आगे बात करते हैं, फाइनल क्वेश्चन है हमारे आज के इस लेक्चर के, तो ख़त्म करते हैं। आज का जो लेक्चर है वो मुझे लगता है बहुत हेल्पफुल रहा होगा, काफ़ी जोक्स भी रहे, जोक्स अपार्ट, तो अगर किसी को भी बुरा लगा हो तो उसके लिए बहुत बहुत सॉरी है, बट अल्टीमेटली हमारा एम ये था कि इस लेक्चर के जरिए आपको एक ओवरऑल इंसाइट मिल जाए यूपीएससी किस टाइप के क्वेश्चंस पूछ रहा है, क्या क्या उसके वो हैं। तो अगर कोई भी हमारे इन लेक्चर्स से हमारे मेंटरशिप बैच जुड़ना चाहता है तो डेफिनेटली दिए गए नंबर्स पे जो है कॉल कर सकता है। हम आपके लिए डेफिनेटली ऐसे ही क्वालिटेटिव कोर्स लेके आते रहेंगे यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम के लिए, ताकि आप लोग जो है चीज़ें बहुत अच्छे से क्वालिफाई करें चीज़ें। Thank you, happy learning. और जो भी अगर कोई क्वेरीज हो तो हमारा ये स्क्रीन पे नंबर आ रहा है, मेल आईडी आ रही है आप I S at the rate help at the rate Gmail dot com, WhatsApp का नंबर हम लोगों का आपके स्क्रीन पे है। ऐसी ही क्वालिटेटिव कोर्स और वीडियोज़ आपके लिए आते रहेंगे। तो जोक्स को अपार्ट रखते हुए मुझे लगता है कि ये लेक्चर आप लोगों ने काफ़ी इंजॉय किया हो। अगर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा, क्योंकि आपके मोटिवेशन, आपके इसी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब से हम लोगों का मोटिवेशन बढ़ता है। और डेफिनेटली इसी तरीके से और अपकमिंग लेक्चर्स हमें लाने ही नहीं लाने हैं, वो इस लेक्चर के ऊपर डिपेंड करेगा। अगला लेक्चर का हमारा टारगेट है कि इस लेक्चर पे जैसे ही वन थाउजेंड लाइक्स और टेन थाउजेंड व्यूज़ आ जाएंगे तो सेकंड लेक्चर हम लोग अपलोड कर देंगे। तो दो तीन दिन में जल्दी से जल्दी ये टारगेट पूरा कर दीजिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में एक हज़ार लाइक्स और दस हज़ार व्यूज़ के बाद। धन्यवाद, जय हिंद।